हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का i-Magnus पर। मैं हूं O.P. Rathore. Reasoning की सीरीज में मैं इससे पहले आपको कैलेंडर करा चुका हूं, ये CLOCK दूसरा टॉपिक है। तो शुरुआत करते हैं आज की क्लास का बिना कोई समय गवाए। चलिए सबसे पहले तो ये समझते हैं कि CLOCK जो टॉपिक है यानी घड़ी जो टॉपिक है उसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। देखो दोस्तों, अपने पास थोड़ा समय कम है इसलिए हम थोड़ा फास्ट चलेंगे, और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा थोड़ा सा तो आपने पहले से पढ़ रखा होगा, या फिर मैं ये कह सकता हूँ कि ये मान सकता हूँ कि आप मेरी स्पीड के साथ में आप चल पाएंगे। ठीक है, थोड़ा सा स्पीडली चलूँगा मैं तो आप उसको समझें और मेरे साथ चलने की कोशिश करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि चार टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। पहला टाइप होता है mirror related question. Mirror related question यानी दर्पण संबंधी। दर्पण संबंधी, बोर्ड डिस्टर्ब कर रहा है। दर्पण संबंधी, दर्पण आप समझते होंगे शीशा, जिसमें आप अपने आप को सुबह सुबह उठ के निहारते हो। दूसरा बनेगा यहाँ से एंगल रिलेटेड, कोण संबंधी, जिसमें आपको कोण निकालना पड़ता है। तीसरा समय टाइम रिलेटेड, जिसमें आपको टाइम निकालना पड़ता है, समय निकालना हो, समय संबंधी या समय निकालना हो। और लास्ट है खराब घड़ी। क्लियर है? चलिए अब क्वेश्चन पर आते हैं या फिर कॉन्सेप्ट पर। पहला कॉन्सेप्ट या पहला टाइप हमारा है कि मिरर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं। मिरर को दो टाइप से रख सकते हैं आप, या तो स्ट्रेट रख सकते हो या फिर लिटा सकते हो, या तो खड़ा रख सकते हो या फिर लिटा सकते हो उसको। जो खड़ा हुआ मिरर होता है उसको कहते हैं वर्टिकल मिरर, या फिर Hindi में कहते हैं ऊर्ध्वाधर मिरर, ऊर्ध्वाधर दर्पण या शीशा, या शीशा। और जब खड़ा हुआ दर्पण होगा तो कुछ ऐसा होगा, ऐसा। इधर से हम इसको घड़ी दिखाएंगे, शीशे में इधर जाके मिरर इमेज बनेगा। तो वो मिरर इमेज कैसे बनता है? जैसे सवाल पूछा जाता है कि यदि किसी घड़ी में नौ बजकर तीस मिनट हो रहा है तो बताइए शीशे में कितना समय हो रहा है, शीशे में देखने पर कितना समय दिखाई देगा। तो देखो ज़्यादा वक्त अपने पास नहीं है, इसलिए मैं सीधे सीधे कुछ ट्रिक्सें होती हैं इसमें, उन पर आऊँगा। मैं सीधे सीधे बताऊँगा कि आपको क्या करना है। कभी भी वर्टिकल मिरर या फिर ऊर्ध्वाधर दर्पण का क्वेश्चन आ जाए तो आपको क्या करना है कि 12 बजे में से वो समय घटा देना। जैसे कि आपसे पूछ लिया गया कि नौ बजकर तीस मिनट का समय किसी घड़ी में हो रहा है तो दर्पण में या शीशे में या मिरर में कितना समय होगा, तो इसमें से आप घटा देंगे। क्योंकि 12 में से घटाते हैं तो डबल जीरो में से 30 कैसे घटाएं?
डबल जीरो में से तीस कैसे घटाएं, तो आप बारह की जगह क्या लेंगे, इलेवन सिक्सटी लोगे। क्या लोगे, इलेवन सिक्सटी लोगे। अब आप कहोगे यहाँ पे साठ क्यों लिया है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि एक घंटे में साठ मिनट ही होते हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। तो आपको ये करना है, बस दिए गए समय को ग्यारह तीस में से घटाना है, जो भी समय आ जाएगा जीरो थ्री टू, हम कह देंगे कि दो बजकर साहब तीस मिनट का समय हो रहा होगा शीशे में। शीशे में दो बजकर तीस मिनट का समय हो रहा होगा जब घड़ी में नौ बजकर तीस मिनट का समय हो रहा है तब। ऐसा होता है वर्टिकल मिरर के अंदर या ऊर्ध्वाधर दर्पण के अंदर। सवाल आपसे उल्टा भी पूछा जा सकता है कि यदि किसी ऊर्ध्वाधर दर्पण या वर्टिकल मिरर में दस बजकर दस मिनट का समय हो रहा है तो बताइए कि उस घड़ी का में सही समय कितना हो रहा होगा। तो उस केस में भी आपको ग्यारह साठ में से ही घटाना है, इलेवन सिक्सटी में से ही घटाना है, वो दिया गया टाइम। दूसरे टाइम को हम चेक करेंगे, क्या ग्यारह बजकर पचास मिनट का समय अगर किसी घड़ी में हो रहा है तो मिरर इमेज क्या बनेगा इसका, या मिरर में कितना टाइम होगा। तो हम क्या करेंगे, इलेवन सिक्सटी में से इसको घटा देंगे इलेवन फिफ्टी को। इलेवन फिफ्टी को जब इसमें से घटाएंगे तो जीरो वन और यहाँ क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और जीरो बजकर दस मिनट तो होता नहीं है घड़ी में, तो दोस्तों ये होता क्या है, ये बारह बजकर दस मिनट होगा। क्या होगा, बारह बजकर दस मिनट। जब भी जीरो आ जाए तो क्या करें आप, बारह बजकर दस मिनट लिख दें। या फिर इसी चीज़ को मैं ये कहूँ, इस बात को मैं ये कहूँ कि 24 घंटे में दिखाना पड़ जाए कभी आपको, तो 24 घंटे की जो घड़ी होगी उसको आप क्या लिखेंगे, तेईस तेईस बजकर साठ मिनट में से ये दिए गए टाइम को आप घटा दिया करेंगे। अब इसी टाइम को अगर तेईस साठ में से घटाता तो मैं बारह दस ही बचता। समझ पाए इस बात को? चलिए नेक्स्ट टाइप को देखते हैं। हाँ, इन टाइप क्वेश्चंस को और सॉल्व कर लेते हैं उसी से। जैसे मैंने अभी कहा था कि या तो आप इलेवन सिक्सटी में से घटाइए समय अगर ग्यारह या ग्यारह से छोटा है तो, और अगर ग्यारह से ज़्यादा दे रखा है, देखो हम ये सत्रह चालीस जो टाइम लिख रखा है इसका मतलब क्या होता है, फाइव फोर्टी होता है। या तो आप इसको फाइव फोर्टी बना के घटा दो, नहीं तो सीधा तेईस सिक्सटी में से सत्रह चालीस को घटा दोगे तो आपको मिरर इमेज मिल जाएगी या मिरर में बना हुआ टाइम मिल जाएगा। तेरह में से सात गया छः बचेगा, छः बजकर बीस मिनट टाइम हो रहा होगा। आप चाहें तो ग्यारह साठ में से पाँच चालीस को घटाओगे तब भी यही आंसर आएगा। अब सवाल सपोज करो ऐसा आ जाए जिसमें सेकंड भी दे रखे हों, जैसे दो बजकर अड़तीस मिनट मिनट और तीस सेकंड, उस केस में आप क्या करें कि ग्यारह साठ जो हमने बताया इसमें से एक मिनट इधर ले लो, उसका सेकंड बना लो। जब आप इसमें से एक मिनट ले लोगे तो ये जो मिनट है वो उनसठ रह जाएंगे, कितनी, फिफ्टी नाइन, और बाकी का साठ सेकंड आ जाएंगे। अब ये वाले टाइम का आपको मिरर इमेज या शीशे में क्या टाइम हो रहा होगा वो बताना है, तो इसको आप घटा दो, दो बजकर अड़तीस मिनट और तीस सेकंड। जब आप इसमें से घटाओगे तो ये तीस तो सेकंड बचेंगी, एक बचेगा यहाँ या दो और ये नौ, नौ बजकर इक्कीस मिनट और तीस सेकंड का समय हो रहा होगा शीशे के अंदर या मिरर के अंदर। दूसरा क्वेश्चन एक और और दे रखा है आपकी प्रैक्टिस के लिए, वो भी आप कर लें।
बोले अगर पाँच बजकर पंद्रह मिनट और पच्चीस सेकंड हो रहे हैं किसी घड़ी में तो शीशे में कितना समय हो रहा होगा? तो आप eleven fifty nine sixty में से इस टाइम को घटा दीजिए, ये बच जाएगा पैंतीस, नौ में से पाँच गया चार और चार और ये छः, छः बजकर चवालीस मिनट पैंतीस सेकंड का समय हो रहा होगा। किसमें? मिरर में। अगर सवाल उल्टा दे दिया जाए कि एक घड़ी में, घड़ी के सामने कोई दर्पण रखा है या शीशा रखा है, उसमें देखने पर ये टाइम दिखाई देता है तो ओरिजिनल समय क्या होगा, तो भी हम इसी में से घटाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट। अब अच्छा ये सवाल दे दिए, find the mirror image of twelve twenty five, तो आप इसको निकालना है। ये सवाल आपके लिए होमवर्क है, आपको क्या करना पड़ेगा, केवल इलेवन सिक्सटी में से ये वाला समय घटाना है। ठीक है, ये आप कर लेंगे, समय हमारे पास कम है इसलिए थोड़ा जल्दी चलेगी। अब हॉरिजॉन्टल मिरर की बात कर लेते हैं। हॉरिजॉन्टल मिरर कैसा होगा, ऐसे रखा होगा। हॉरिजॉन्टल मिरर को ऐसे रखा होगा तो उसका तरीका अलग होगा निकालने का। हॉरिजॉन्टल मिरर में देखो आप, या फिर कभी तालाब के किनारे खड़े होकर पानी में देखो तो पानी में भी एक इमेज बनती है आपकी। तब पूछा जाता है आपसे कि किसी घड़ी को मैं ऐसे रख दूं तो वो पानी में जो इमेज बनेगी वो क्या होगी या उसमें टाइम क्या दिया होगा। तभी यहाँ पर लिखा है या तो हॉरिजॉन्टल इमेज या फिर वाटर इमेज, यानी या तो क्षैतिज, क्षैतिज इमेज या क्षैतिज समय, क्षैतिज घड़ी में आपको समय देखना है, या फिर वाटर इमेज यानी पानी में क्या इमेज बनेगी। जैसे आपसे ये कहा गया कि किसी घड़ी में तीन दो बजकर चालीस मिनट का समय हो रहा है, पैंतालीस मिनट का समय हो रहा है, तो बताइए उसकी हॉरिजॉन्टल इमेज क्या बनेगी, क्षैतिज इमेज क्या बनेगी, या फिर पानी में देखने पर क्या इमेज बनेगी। तो इसके लिए आप क्या करें, सत्रह नब्बे में से घटा दें। ये याद रखें केवल बस सत्रह नब्बे, सेवनटीन नाइन्टी। इसमें से अगर मैं इस समय को घटा दूं दो बजकर पैंतालीस मिनट तो हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। इसमें से घटाने पर ये पैंतालीस बचेगा, सत्रह में से दो घटाएंगे तो क्या बचेगा दोस्तों, पंद्रह बचेगा। आप पंद्रह को क्या लिखेंगे, इतना तो आप समझते होंगे कि पंद्रह मतलब तीन पैंतालीस, आपका जवाब होगा थ्री फोर्टी फाइव। ठीक है, इस तरह के एक दो सवाल मैं ले लेता हूँ। Find the water image of eight thirty, आठ तीस की वाटर इमेज बताइए, तो आपको करना है सत्रह नब्बे और इसमें से आठ तीस घटा देना है। आठ तीस घटाओगे तो जीरो साठ, सत्रह में से आठ घटाओगे तो नौ, यानी ये दस बज रहे होंगे। देखो नौ साठ आ गए मतलब दस बज रहे होंगे, साठ का मतलब भी तो एक घंटा ही होता है। ये आप निकाल लें, दो पैंतालीस, दो तिरपन हो रहा है तो आप सत्रह नब्बे में से ये घटाना, टाइम निकल के आ जाएगा। जैसे कि सत्रह नब्बे में से इसको घटाओ दो तिरपन को, दस में से तीन गया सात, ये छः हो गया, तीन बचा सैंतीस, सत्रह में से दो गया पंद्रह, ये भी तीन सैंतीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? थ्री थर्टी सेवन। ऐसे सवाल हालांकि बहुत कम पूछे जाते हैं, फिर भी मैंने जब हम CLOCK पढ़ रहे हैं तो उसमें ये आता है, टाइप है उसका, तो मैंने कवर करा दिया आपको, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अच्छा, ये सवाल ओरिजिनली आया भी है, S S C ten plus two two thousand ten में पूछा गया था। तो ये तीन पैंतालीस को आपको करना क्या होगा, केवल इलेवन सिक्सटी में से घटाना है। अब आप कहोगे कि इसमें दिया नहीं है कि क्या पूछा गया है, दर्पण कैसा था, क्षैतिज था कि आपको <clears throat> ऊर्ध्वाधर था, यानी हॉरिजॉन्टल था या वर्टिकल था। जब भी दर्पण के बारे में कुछ नहीं बताया जाए तो आपको ये मान के चलना है कि वो दर्पण कैसा होगा, वर्टिकल होगा। वर्टिकल मतलब दर्पण को कुछ इस तरीके से मान के चलना है कि ऐसे रखा होगा। तो आप इस केस में क्या करते हैं, हम ग्यारह साठ में से घटा देते हैं। बस मैंने आपको सवाल दिखाने के लिए दे दिए कि छत्तीसगढ़ पीएससी प्री 2014 में भी ये सवाल पूछा गया था। देखो आठ तीस में से इस आंसर निकालना था आपको, गलती से इसमें आंसर लगे रह गए, उसको इग्नोर कर दें आप। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं। मैंने दूसरा टाइप आपको बताया था कि भाई एंगल कैसे निकालते हैं। सबसे अच्छा टाइप या ये कहूँ मैं कि क्वेश्चन पूछने की संभावना जहाँ से बनती है वो ये है कि अगर आपको घड़ी का टाइम दे दिया जाए, जैसे दो बजकर दस मिनट का समय हो रहा है, पूछ लिया जाए कि दोनों घड़ी की दोनों सुइयों के बीच, दोनों सुइयां कौन सी, घंटे और मिनट की सुइयों के बीच का एंगल कितना होगा, तो वो हम कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले तो हम सुइयों का कॉन्सेप्ट समझते हैं या कांटों का कॉन्सेप्ट समझते हैं। जैसे ये घड़ी है, मैंने कहा ये इसका आवर हैंड है या घंटे की सुई है, और ये इसका मिनट हैंड है यानी मिनट की सुई है। अब हमने कहा ये आवर हैंड है और ये इसी के ऊपर मिनट हैंड है। कितने बज रहे हैं, इसका मतलब बारह बज रहे हैं। मैंने कहा कि घंटे की मिनट की सुई घूमना शुरू करती है ऐसे करके, ये पूरा घूम जाएगी मिनट की सुई। क्या कितना समय लेगी हम बता सकते हैं? बोले मिनट की सुई ने बारह से घूमना शुरू किया, वापस बारह पर पहुंच गई, कितना समय लेगी क्या मैं बता सकता हूँ? बोले एक घंटा। अब मैं मिनट की सुई के बारे में बात कर रहा हूँ कि मिनट की सुई ने एक घंटे का समय ले लिया। कितने घंटे का? एक घंटे का। या फिर मैं कह सकता हूँ इसको साठ मिनट का समय लिया। कितने मिनट का? साठ मिनट का समय लिया। क्या मैं ये बता सकता हूँ कि कितना एंगल कवर किया होगा? बोले पूरा घूम गई, इसका मतलब तीन सौ साठ डिग्री। तो हमने ये देखा कि साठ मिनट में मिनट की सुई तीन सौ साठ डिग्री घूम गई, तीन सौ साठ डिग्री। तो आप मुझे बता सकते हैं कि एक मिनट में कितना घूमेगी? बोले साठ से डिवाइड कर दो इसको, छः डिग्री। हमारे सामने एक कॉन्सेप्ट निकल के आया कि मिनट की सुई एक मिनट में छः डिग्री घूमती है, ये हमको पता होना चाहिए। अब अभी तक नहीं पता था, अब हमें ऐसे क्वेश्चंस करने के लिए दिमाग में रहनी चाहिए बात। अब घंटे की सुई के बारे में जानते हैं थोड़ा सा, क्योंकि जो भी सवाल घड़ी में आता है वो घंटा और मिनट की सुई पर आता है, सेकंड की सुई को लेकर सवाल कभी पूछा नहीं जाता, ठीक है। अब अब मैं आपसे कहता हूं कि भाई साहब द्वारा घंटे की सुई घूमना शुरू करती है यहाँ से, घंटे की सुई ऐसे ऐसे घूमना शुरू करती है, छोटी सुई है, और वापस से यहाँ पहुँचेगी। तो ये 12 से लेकर 12 तक पहुँचने में कितने घंटे का समय लेगी? बोले 12 घंटे का पूरे। कितने घंटे का? 12 घंटे का। और 12 घंटे में कितने डिग्री का एंगल तय करेगी? 360 डिग्री का। तो हम ये कह सकते हैं कि एक घंटे में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी? बोले 12 से काट लो 30 डिग्री का। अब हमारे पास एक कॉन्सेप्ट या <coughs> एक फैक्ट है कि एक घंटे में घंटे की सुई 30 मिनट चल, 30 डिग्री चलती है। इसी एक घंटे को ही तो 7 मिनट बोलते हैं, यानी 60 मिनट में 30 डिग्री चलती है। 60 मिनट में अगर 30 डिग्री चलती है तो एक मिनट में कितने डिग्री चलेगी? बोले एक मिनट में आधा डिग्री चलेगी। कितने? आधा डिग्री। इसे समझने में कोई समस्या नहीं होगी। 60 मिनट में 30 डिग्री मतलब 30 डिग्री चलने में एक घंटा लेती है तो एक बटे दो डिग्री चलने में एक मिनट लेगी, या एक मिनट में आधा डिग्री चलेगी। अब मेरे पास दो कॉन्सेप्ट या दो फैक्ट आ गए कि घंटे की सुई एक मिनट में आधा डिग्री चलती है और मिनट की सुई एक घंटे एक मिनट में छः डिग्री चलती है। तो अगर मुझसे ये पूछ लिया जाए कि बताइए मिनट की सुई, मिनट की सुई 20 मिनट में कितना डिग्री एंगल बनाएगी, केवल मिनट के बारे में पूछा है। अब हमें ये पता है कि एक मिनट में कितना बनाती है, बोले छः डिग्री, तो 20 मिनट में कितना बना लेगी, बोले 120 डिग्री। बिल्कुल आप कहेंगे इतने आसान सवाल आते हैं क्या? नहीं, मैं ये नहीं कहूँगा कि एग्जैक्टली इतने आसान सवाल आते हैं, लेकिन बनते इसी कॉन्सेप्ट पर हैं। अगर मुझे ये वाली बात याद है या समझ आ गई, ये वो वाली बात समझ आ गई, तो इन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। मैं एक सवाल आपको दिखाता हूँ। पहला सवाल RRB ALP assistant loco pilot में पूछा गया 2018 में। फिर से आंसर लगे रह गए, कोई बात नहीं, हम तो सवाल को सॉल्व करेंगे। यदि एक घड़ी घंटे की सुई 18 डिग्री आगे घूमती है तो उसी दौरान मिनट की सुई कितने डिग्री घूमेगी? सवाल थोड़ा सा <clears throat> टिपिकल या लॉजिकल पूछा गया है। यदि एक घड़ी की घंटे वाली सुई 18 डिग्री आगे घूमती है तो उसी दौरान मिनट की सुई कितने डिग्री घूमेगी? देखो 18 डिग्री हम घंटे की सुई को घुमा रहे हैं तो घंटे की सुई का हमें पता होना चाहिए कि भाई साहब जो घंटे वाली सुई है वो एक मिनट में कितने डिग्री चलती है, हाफ डिग्री। तो भाई साहब 18 डिग्री चलने में कितना समय लेगी? बोले डबल टाइम, डबल टाइम लेगी, यानी 18 दूनी 36 मिनट, 36 मिनट। 18 डिग्री चलने में कितना लेगी? 36 मिनट। और 36 मिनट में मिनट की सुई कितना घूम जाएगी ये हमें बताना है। बोले मिनट की सुई एक मिनट में 6 डिग्री घूमती है तो 36 मिनट में कितना, 36 का मल्टीप्लाई कर दो 216, 216 डिग्री। समझ पाए? उसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड सवाल है और प्रीवियस ईयर सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, अगला सवाल। <clears throat> ये UPPSC ने पूछा 2015 में।
बोले किसी घड़ी में तीन बजकर बारह मिनट से छः बजे तक समय बदलने में घंटे की सुई कितने डिग्री का कोण बनाएगी या कितना डिग्री घूम जाएगी। वो आपसे ये कह रहा है कि समय हो रहा था एक घड़ी में तीन बारह और अगर छः बज रहे हों, कितने छः बजे हों, तब तक वो घंटे की सुई जो है कितना टाइम एंगल ट्रेवल कर लेगी। तो हमें ये देखना है कि पहले घड़ी चल कितने घंटे गई। तो मैंने देखा कि अगर तीन बज रहे होते और छः बजते तो पूरे तीन घंटे हो जाते, चूंकि यहाँ बारह मिनट पहले से ही ज़्यादा हो रहे थे, इसका मतलब घड़ी जो चली दो घंटे अड़तालीस मिनट चली। कितना? दो घंटे अड़तालीस मिनट। अगर दो घंटे को मैं मिनट में बदलूं तो क्या एक सौ बीस मिनट होती है, और अड़तालीस मिनट ये हैं ही, अगर इनको जोड़ दूं तो क्या वन सिक्सटी एट मिनट आ जाता है, सॉरी वन सिक्सटी एट मिनट आ जाता है। और घंटे की सुई एक मिनट में आधा डिग्री चलती है, एक मिनट में आधा डिग्री, तो आधा डिग्री से गुणा कर दो इसमें, <clears throat> दो आठ सोलह, दो चौके अड़तालीस, दो चौके आठ, यानी चौरासी डिग्री चल देगी, एट्टी फोर डिग्री चल देगी। Eighty four is the right answer, eighty four is the right answer. तो आप समझ पा रहे हो कि एंगल का क्या यूज होता है। अगर हमें एंगल फाइंड करना आ गया तो हम कैसे ही सवालों को बहुत आसानी से कर देंगे। ये तो थोड़े से आसान सवाल हुए, अब थोड़ा सा अच्छे लेवल के सवालों की ओर चलें। अच्छा, ये भी आसानी है सवाल। ये देखो MPPSC PRE में पूछा गया दो हज़ार सत्रह में, एक गोल डायल वाली घड़ी में घंटा, मिनट और सेकंड की तीन सुइयां हैं। तीनों सुइयां ठीक बारह बजे एक के ऊपर एक होती हैं, यानी ओवरलैप कर रही हैं। बारह दस बजे घंटा और सेकंड की सुइयों के बीच का कोण कितने डिग्री होगा? अब आपका सवाल ये आता है कि सर सेकंड की सुई के बारे में आपने कुछ बताया नहीं, सेकंड की सुई से रिलेटेड ये सवाल है ही नहीं। उसने ये कहा है कि ये है आपकी घड़ी, बहुत गंदी बनी है यार, चल दोबारा बनाते हैं। इसमें मैथमेटिकल फिगर नहीं है कि बनाने को, अच्छा है। ये हमारी घड़ी और ये उसका कांटा है, यही मिनट की सुई है, यही घंटे की सुई है और यही मिनट सेकंड की सुई है। तीनों सुइयां एक सीध में है, क्योंकि वो कह रहा है कि ठीक बारह बज रहे हैं। बारह बजने का मतलब वही मिनट की सुई, वही घंटे की और वहाँ सेकंड की। अब वो कहता है कि बारह दस हो रहे हो, जब समय कितना हो रहा है, बारह बजकर दस मिनट। देखो भाई, बारह बजकर जब दस मिनट का समय हो रहा होगा तो मैं एक दूसरी घड़ी में समझाता हूँ आपको। उस केस में क्या होगा कि घंटे की सुई तो कुछ बारह से थोड़ी सी इधर आएगी, लेकिन जो मिनट की सुई होगी वो दो पर आ जाएगी। कितने पर आ जाएगी? दो पर आ जाएगी। ये स्थिति रही होगी। लेकिन ठीक बारह बजकर दस मिनट होएंगे, ठीक बारह बजकर दस मिनट होएंगे, तब सेकंड की सुई तो भाई साहब बारह पर ही रहेगी, सेकंड की सुई ठीक बारह पर रहेगी। तो सेकंड की सुई तो हमारी ठीक बारह पर है, लेकिन उस दस मिनट के दौरान घंटे की सुई थोड़ी आगे बढ़ गई। उस दस मिनट के दौरान घंटे की सुई आगे बढ़ गई। मुझे बताओ कि एक मिनट में घंटे की सुई आधा डिग्री चलती है, एक मिनट में कितनी? आधा डिग्री। तो दस मिनट में कितनी चल जाएगी? बोले पाँच डिग्री।
पाँच डिग्री। पाँच degree is the right answer, ये इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन उत्तराखंड पीएससी ने पूछा है, ये थोड़ा सा अलग लेवल का सवाल है। इसमें पूछा है कि चार बजकर बीस मिनट पर घंटे और मिनट की सुइयों के बीच की डिग्री के बीच का कोण कितना होगा। ये एंगल निकालने पर बेस्ड क्वेश्चन है, सीधा सीधा एंगल कैसे निकाला जाता है ये हमें समझना है, ठीक है। उसमें एक तरीका तो ये होता है कि आप घड़ी को ऐसे बना लो, हमने लिख दिया कि ये चार बज रहे हैं तो यहाँ घंटे की सुई है और ये बीस मिनट हो रहे होंगे, यही मिनट की सुई आ गई। अब देखो कुछ लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि कैसे, मैं यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ आपको। ये तीन बज रहे हैं, यहाँ चार पाँच छः, चार बजकर बीस मिनट पर मिनट की सुई कहाँ होगी? बोले चार पर, कितने पर? चार पर। घंटे की सुई कहाँ होगी भाई साहब? होगी तो चार पर, पर चार से थोड़ा नीचे होगी, थोड़ा सा नीचे, इतना नीचे भी नहीं होगी, थोड़ा नीचे होगी। और वही बीच का जो एंगल होगा वही तो इन दोनों के बीच का एंगल होगा। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, बारह से ये मान के चलेंगे कि बारह से चार तक आने में, बारह से चार तक आने में घंटे की सुई कितना चली? बोले बारह से चार तक आने में चार घंटे लगे और एक घंटे में तीस डिग्री चलती है तो चार घंटे में एक सौ बीस डिग्री चली, और फिर बीस मिनट में दस डिग्री और चली, यानी कुल मिला के वो एक सौ तीस डिग्री चल रही। कौन सी? घंटे की सुई। मिनट की सुई बारह से बीस पर चार पर आई सीधी, कितने? बीस मिनट चली। तो मिनट की सुई एक मिनट में छः डिग्री चलती है तो बीस मिनट में कितना चल लेगी? बोले एक सौ बीस डिग्री। छः डिग्री चलती है एक मिनट में और बीस मिनट चलाना है तो एक सौ बीस डिग्री चल लेगी। अब आप देख लीजिए इन दोनों का अंतर कितना है, तो आप खुद ही बोल देंगे कितना, बोले दस डिग्री। लेकिन ये तरीका बहुत लंबा होगा और हो सकता है आपसे बने ना और गलत भी हो जाए, तो कोई और तरीका है क्या? चलिए वही देखते हैं, इंपॉर्टेंट वही चीज़ है कि कोई और तरीका है क्या। और तरीका मतलब ट्रिक या जुगाड़। तो एक तरीका है कि आप क्या करें, हमको क्या निकालना है, एंगल निकालना है। तो एंगल बराबर आप क्या करें, thirty H minus eleven by two M, ऐसा करते हैं। एच का मतलब क्या है यहाँ पर, आवर या घंटा, एम का मतलब क्या है, मिनट है, मिनट है। अब इसमें रखते हैं इस थीटा का मतलब क्या है, कोण। थीटा का मतलब क्या है, कोण या एंगल। आप इसमें रखें और आंसर आ जाएगा तुरंत आपका। देखो सवाल आपसे ये कह रहा है कि चार बजकर बीस मिनट का समय हो रहा है, तो ये जो चार है इस ये एच है आपका और ट्वेंटी क्या है, एम है। चार क्या है, घंटा है और बीस क्या है, मिनट है। हमको चाहिए थीटा, तो थीटा बराबर मैंने कहा तीस into H minus eleven by two M.
आप इसको तीन चार सवालों में लिख लेंगे बार बार तो ये आपको याद हो जाएगा, ऐसा नहीं करना पड़ेगा कि याद कैसे रहेगा। देखो 30 गुणा चार का गुणा करो तो क्या ये 120 आ जाएगा, माइनस इलेवन बाई टू, मिनट कितनी है बोले 20, 20 का गुणा कर दो, दो से 20 को काटा कितनी बार, 10 बार, 120 माइनस ग्यारह धाम 110, कितना डिग्री आ गया बोले 10 डिग्री, 10 डिग्री आ गया आपका थीटा, और यही आपका उत्तर है, यही आपका उत्तर है। जब आप इस पर कमांड कर लोगे तो आप और भी कर सकते हो, केवल इस तीस एच और इलेवन बाई टू का खेल है, इलेवन बाई टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस सवाल को करेंगे ऐसे ही, नौ बजकर पचास मिनट का समय हो रहा है, कितना, नौ बजकर पचास मिनट, नौ इसमें एच है और फिफ्टी क्या है, एम है, तो थीटा बराबर क्या होता है, तीस H minus eleven by two M, तीस तीन नब्बे सत्ताईस, दो सौ सत्तर हो गया ये, minus eleven by two into पचास, पचास को दो से काट दो पच्चीस, पच्चीस का ग्यारह में गुणा कर लो, दो सौ सत्तर माइनस पच्चीस का ग्यारह में गुणा करो, पच्चीस ढाई दो सौ पचास, दो सौ पचहत्तर, कितना आ गया दो सौ पचहत्तर, ये कितना आ जाएगा अंतर, बोले माइनस का पाँच, माइनस की कोई भी वैल्यू आएगी उसको नहीं लेंगे, इसको पॉजिटिव ही लेना है आपको। ये जो भी वैल्यू आ जाए इसके अंदर जो भी वैल्यू थीटा की जो भी वैल्यू आएगी कैसी लेना है आपको, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू लेना है, पॉजिटिव वैल्यू लेना है। यहाँ पर नेगेटिव भी आती रहेंगी, आंसर में नेगेटिव भी आएगा तो भी आपको पॉजिटिव ही लेना है हमेशा, ठीक है, क्योंकि टाइम कभी एंगल कभी नेगेटिव नहीं बनेगा, पॉजिटिव ही बनेगा। एंगल नेगेटिव नहीं होता, पॉजिटिव ही होगा, तो जो भी वैल्यू आएगी उसको पॉजिटिव ही लेना है, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। बोले किसी घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट पर सुइयों के बीच का कोण क्या होगा। यहाँ पर सुइयां कौन सी होंगी, वही हमेशा घंटे और मिनट की सुई, सेकंड का कोई जिक्र नहीं होता। जब तक सेकंड का समय ही दिया नहीं हो तब तक हम कैसे कह सकते हैं कि सेकंड के बारे में कोई बात की गई है। हमने तो एक ही चीज़ सीखी है, थीटा बराबर thirty H minus eleven by two M. यहाँ पर माइनस का मतलब हमेशा माइनस करना नहीं है भाई, ये डिपेंड करेगा वैल्यू पर। अगर वैल्यू नेगेटिव आई तो आप उसको पॉजिटिव ले लेना। तीस कितना समय हो रहा है, तीन, तीन का गुणा कर दो तो ये नब्बे बन जाएगा, minus eleven by two, time minute में कितना है चालीस, दो से काटोगे बीस, इसमें ये कितना आ गया नब्बे माइनस ग्यारह दूनी बीस, ग्यारह दूनी बाईस, दो सौ बीस, दो सौ बीस में से जब नब्बे जाएगा तो कितना बचेगा, दो सौ बीस में से नब्बे गया, दो सौ सत्तर गया तो एक सौ तीस, एक सौ तीस डिग्री। नेगेटिव आ रहा है, आपको पॉजिटिव लेना है, हमेशा पॉजिटिव लोगे आप। पिछले सवाल में बताया था कि आप इसको पॉजिटिव ले लेना, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात पैंतीस बजे घड़ी की दोनों सुइयां आपस में कितने डिग्री का अंश या कोण बनाएंगी, यानी समय घड़ी में जो हो रहा है वो हो रहा है seven thirty five, seven thirty five. हमको पता है थीटा बराबर होता है thirty H minus eleven by two M.
मैं तीन चार सवाल इसीलिए करा रहा हूं कि आप प्रैक्टिस करने की द्वारा जरूरत नहीं पड़े, बात को यहीं समझ लें। देखो मैट 2010 में आया है, जितने भी सवाल मैंने कराए हैं सब प्रीवियस ईयर सवाल होंगे। तीस गुणा सात करना है, सात तीन इक्कीस, दो सौ दस, इतना गुणा आपको करना होता है। एच की जगह सात रखेंगे, तीस से गुणा करेंगे दो सौ दस आ जाएगा। इलेवन बाई टू इंटू पैंतीस, दो सौ दस माइनस पैंतीस का गुणा कर लो ग्यारह में, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह तीन तैंतीस और पाँच अड़तीस, अड़तीस बटे दो, दो से काटोगे तो ये one nine two point five, एक सौ बानवे दशमलव पाँच, दो सौ दस में से घटाओगे तो आठ, साढ़े सात और दस, साढ़े सत्रह, सत्रह सही एक बटे दो डिग्री, सत्रह सही एक बटे दो डिग्री या अंश, Hindi में अंश भी बोलते हैं डिग्री को, ठीक है। अगला सवाल, अब क्वेश्चन आते हैं time related. Time related question कैसे होते हैं? सवाल ऐसा आता है कि दो से तीन बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां आपस में कब मिलेंगी, या फिर ये पूछ सकता है कि घड़ी की दोनों सुइयां अपोजिट कब होंगी, या फिर आपसे पूछा जाता है घड़ी की दोनों सुइयां कब समकोण पर मिलेंगी या लंबवत होंगी। तीन चीज़ें बनती हैं, तीन केस बनते हैं यहाँ से सवाल सवाल पूछने के तीन केस बनते हैं यहाँ पर। पहला होता है मिलना। वैसे तो मिलने के तरीके दो, मिलना, मिलने का तरीका क्या होगा? ओवरलैप करना या फिर कोलिनियर, जिसको Hindi में बोलते हैं संपाती, एक दूसरे के ऊपर आना घड़ी का। कोई भी घड़ी हो, कुछ ऐसी घड़ी होगी जैसे मैंने कहा तीन पर घंटे की सुई है, उसी तीन पर मिनट की सुई आ जाए। ये कब बनेगा, कितने बजे होगा, कुछ ना कुछ टाइम हो रहा होगा। एग्जैक्ट तीन बजे मिनट और घंटे की सुई एक दूसरे के ऊपर नहीं हो सकती, क्योंकि पंद्रह मिनट जब मिनट की सुई चलेगी तब तक घंटे की सुई भी नीचे खिसक चुकी होगी। तो वो कुछ ना कुछ वहाँ टाइम हो रहा होगा, तीन बजकर पंद्रह, सोलह, सत्रह, कुछ ना कुछ, वो टाइम हमसे पूछा जाता है। वो निकालने का तरीका क्या होगा? मिलने का मतलब जब भी पूछा जाएगा ये ऐसा कब होगा या कितने डिग्री का कोण बनता है, उस समय जीरो डिग्री का कोण बनता है दोस्तों। जब भी घड़ी एक दूसरे के, घड़ी के दो कांटे एक दूसरे के ऊपर पहुंचते हैं तब जीरो डिग्री का कोण बनता है। एक होता है विपरीत, विपरीत दिशा में होना घड़ी के दोनों कांटे, अपोजिट, अपोजिट होंगे घड़ी के दो कांटे। जैसे कि ये घड़ी है, ये उसकी घंटे की सुई है नौ पर, कितने पर? नौ पर। मिनट की सुई है तीन पर, ये मिनट की सुई है, आवर हैंड और ये मिनट हैंड है, तो एक दूसरे के अपोजिट है। अपोजिट है तो आप मुझे बताओ एंगल कितने डिग्री का बनता है उस केस में? बोले 180 डिग्री का। कितने का? 180 डिग्री का। एक तीसरी सिचुएशन और होती है, बस उसको आप और समझ लो, फिर सीधे क्वेश्चंस पर आएंगे और फटाफट से क्वेश्चन को निपटाते हैं। तीसरा होता है लंबवत या समकोण पर।
इसको English में बोलते हैं परपेंडिकुलर या राइट एंगल। राइट एंगल तो सभी लोग जानते होंगे कितने डिग्री होता है, राइट एंगल बोले 90 डिग्री। तो तीन ही कंडीशन बनती हैं, या तो घड़ी की सुइयां जीरो डिग्री पर मिल जाएं, या 180 डिग्री पर मिल जाएं, या 90 डिग्री पर मिल जाएं। अब सवाल अगर एंगल दे दे डायरेक्ट के जीरो डिग्री पर कब मिलती हैं, 90 डिग्री पर कब, 180 पर कब, तो, तो ये बहुत ही आसान हो जाता है सवाल, क्योंकि सीधे सीधे एंगल की जगह हम जीरो डिग्री पुट कर दें, 180 पुट कर दें या 90 पुट कर दें। सवाल को ऐसे पूछ सकता है वो कि कब घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी, इसका मतलब हमें समझना है जीरो डिग्री। कब घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के अपोजिट होंगी या विपरीत होंगी, मतलब 180 डिग्री। कब घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के लंबवत होंगी, मतलब 90 डिग्री, या समकोण पर होंगी यानी 90 डिग्री। राइट एंगल हो या परपेंडिकुलर हो, उसका मतलब क्या होगा, 90 डिग्री। याद रखने योग्य बात एक और और है कि जीरो डिग्री और 180 डिग्री एक घंटे में एक बार ऐसा होता है, एक घंटे में एक बार ये सिचुएशन आती है जीरो डिग्री बनने की और 180 डिग्री की, यानी एक घड़ी की दो सुइयां एक बार ऐसा होता है कि जब एक दूसरे के ऊपर होती है, अगली बार नहीं हुई। और 180 भी ऐसा होता है कि अपोजिट जो वो जब भी वो कांटे अपोजिट होंगे या जब भी घड़ी की दोनों सुइयां अपोजिट होंगी तब ऐसा एक घंटे में एक बार होगा। लेकिन जो 90 डिग्री का एंगल बनेगा वो एक घंटे में दो बार बनता है, एक घंटे में कितना, दो बार। अभी मैं इस पर बेस्ड सवाल कराऊंगा, इसकी थ्योरी लगाकर। अब चलते हैं हम सीधे सवालों पर। आपसे पूछा गया कि एक और दो बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां आपस में किस समय मिलेंगी। अब देखो, जब भी ऐसा सवाल दिया होगा तो हमें ये नहीं पता एंगल क्या है, हमको बस समय निकालना है। अब 90 डिग्री स्पष्ट दे देगा तो हम एंगल की जगह 90 डिग्री पुट कर देते, 180 दे देता तो पुट कर देते, या 0 डिग्री दे देता तो पुट कर देते, या फिर वो ये कहता कि वो एक दूसरे के ऊपर हैं, एक दूसरे के अपोजिट है, या फिर समकोण पर है। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं बोला गया, सीधे बोला कि किस समय मिलेंगी। तो उसको करने का एक जुगाड़ या तरीका है, वो ये है इलेवन बाई टू एम बराबर थर्टी एच माइनस थीटा, या फिर मैं कहूँ प्लस माइनस थीटा होता है, प्लस माइनस थीटा होता है। अब हमें इसमें निकालना क्या पड़ता है, टाइम निकालना पड़ता है। क्या निकालना पड़ता है, टाइम निकालना पड़ता है। और पूछता क्या है, एक और दो के बीच। तो क्या आप इतना समझ पाते हैं कि एक बजे और दो बजे के बीच, यहाँ एक बज रहा है, यहाँ दो बज रहे हैं, ये एक है, ये दो है। मिनट में अगर मैं समय, ये जो आंसर आएगा वो किसमें आएगा, मिनट में आएगा। एक और दो के बीच हमेशा मिनट में आएगा, क्योंकि एक और दो के बीच का जो समय अंतराल है वो कितना है, सिक्सटी मिनट का, इससे ज़्यादा का तो नहीं हो सकता, साठ मिनट से ज़्यादा का समय नहीं हो सकता। तो जो भी इसका उत्तर आएगा, जो भी इसका उत्तर आएगा वो साठ मिनट से कम आना चाहिए, साठ मिनट से कम।
अगर उससे ज़्यादा आ जाए तो वो आंसर एक्सेप्टेबल नहीं है। दूसरा, टाइम नेगेटिव नहीं आना चाहिए, नेगेटिव नहीं हो, टाइम नेगेटिव ना हो, क्योंकि टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता, खराब हो सकता है, टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता। अब देखो इसी फॉर्मूले को अगर मैं थोड़ा सा आसान बनाऊं या थोड़ा चेंज कर लूं तो मैं ये ऐसा लिख सकता हूं कि भैया सीधे मिनट निकालना है, एम को यहाँ छोड़ के तीस H plus minus theta into में टू बाई इलेवन, ऐसा क्या लिख सकता हूँ। इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए आपको समझने में, इस बात को समझने में। ये इसी का थोड़ा सा सरलतम रूप है, थोड़ा सा सरलतम रूप है कि आपको मिनट में समय चाहिए तो आप क्या करें, तीस, सॉरी यहाँ पर एच नहीं लिख पाया मैं, इसको एक बार फिर से लिख देता हूँ, thirty H plus minus theta, ये ब्रैकेट इसी को लिख दिया मैंने, इलेवन बाई टू को टू बाई इलेवन लिख दिया, इधर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, केवल सीधा सीधा अब मिनट में आंसर आएगा। अब देखो यहाँ से दो पॉसिबिलिटी बनती हैं, दो आंसर आते हैं, दो आंसर आ सकते हैं, तो दोनों में से कौन कौन सा एक्सेप्टेबल नहीं है। एक तो 60 मिनट से अगर ज़्यादा का समय होगा तो नहीं ले सकते आप, 60 मिनट से कम होना चाहिए, जो भी समय आएगा 60 मिनट से कम होना चाहिए, अगर ज़्यादा आ गया तो वो गलत है। और टाइम नेगेटिव हो तो उसको ना लें। एक आंसर तो बिल्कुल आपका सही आएगा, दूसरा ऐसा हो सकता है और दो भी आ सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी ये बताया था कि 90 डिग्री का जो एंगल होता है उसमें दो बार बनता है वो एक घंटे में, तो दो टाइम आ सकते हैं। कुछ एंगल ऐसे होते हैं जो दो बार नहीं बनते, किसी किसी टाइम के बीच एक बार बनते हैं, तो उस केस में 60 मिनट से ज़्यादा का समय आएगा तो मत लेना उसको, नेगेटिव आए तो नहीं लेना है, ठीक है। अब इसी सवाल को करते हैं। <clears throat> समय आपको दे रखा है, छत्तीसगढ़ पीएससी में ये सवाल पूछा गया है, एक और दो के बीच, एक और दो के बीच। तो भाई साहब जो घंटे में हमें टाइम लेना है, एच जो लेना है वो पहले वाले समय को लेंगे, क्योंकि घड़ी यहीं से चलना शुरू करेगी एक से, तो एक और दो के बीच में पूछे तो पहले वाले टाइम को ले लेना। मैंने आपसे कहा कि अगर हमें मिनट में समय निकालना है तो हमें क्या करना है, तीस गुना H plus minus theta into में टू बाई इलेवन। अब देखो तीस इंटू एच की जगह बन रखा है प्लस माइनस, एक बार प्लस में निकाल देना इसको, एक बार माइनस में। आप कोशिश करें पहले एक बार में ही निकालें, क्योंकि ऑप्शन में आपको दो टाइम नहीं मिलेंगे, एक ही मिलेगा। तो आप प्लस या माइनस थोड़ी सी, कुछ लोग समझदार होते हैं जिनकी कैलकुलेशन अच्छी होती है, अगर इधर बड़ी वैल्यू दिख रही है तो आप माइनस कर दें, इधर छोटी दिख रही है तो आप प्लस कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं अगर आपको लगता है तो। किस समय मिलेंगी, मिलेंगी मतलब जीरो डिग्री का कोण बनेगा, <clears throat> जीरो डिग्री का कोण बनेगा।
तो यहाँ पे प्लस लगा लो या माइनस लगा लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इंटू टू बाई इलेवन, देखो तीस तीस दूनी साठ हो जाएगा, साठ में ग्यारह का भाग दो, ग्यारह पंजे पचपन, पाँच बचेगा पाँच बटे ग्यारह, यानी पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट बाद ऐसा होगा। पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट बाद होगा। वो कब होगा? एक बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट बाद ऐसा होगा, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट बाद होगा। ये जीरो डिग्री मैंने कहाँ से रखा या जीरो डिग्री कहाँ से रखना, आपको कहाँ से समझना, ये बात समझ लो। आपस में मिलने का मतलब क्या होता है? आपस में मिलना मतलब जीरो डिग्री, जीरो डिग्री है ना। तीन ही कंडीशन बनती है, जीरो डिग्री, वन एट्टी या नाइन्टी डिग्री की। तो इसका आंसर हो गया ये। और ये पूछा गया देखो छत्तीसगढ़ पीएससी में। अगले सवाल से और अच्छे से क्लियर करेंगे। बोले रात्रि नौ बजे के बाद, देखो रात्रि नौ बजे के बाद का मतलब कुछ नहीं है, रात्रि नौ से दस के बीच। हमारे पास जो घड़ी होती है भाई साहब वो बारह घंटे की होती है, उसमें दिन और रात का कोई मतलब नहीं होता। जो हमारी दीवार घड़ी होती है, जैसे कि हमारी दीवार पर लगी होती है, ये आपको ये नहीं बताती कि रात है कि दिन है, बस इतना बताती है कि बारह घंटे का समय है इसमें। तो इस रात्रि वर्ड का तो कोई मतलब नहीं था। उसने पूछा नौ और दस के बीच एक दीवार पर घड़ी की घंटा और मिनट की सुइयां एक दूसरे के विपरीत किस दिशा में किस समय होंगी? विपरीत दिशा में किस समय? विपरीत दिशा को हमने पकड़ लिया, किस चीज़ को? अपोजिट डायरेक्शन को। ये अपोजिट डायरेक्शन जो है वो बता रहा है कि एंगल 180 डिग्री का बनेगा, एंगल 180 डिग्री का बनेगा। विपरीत दिशा में एंगल कितने का बनता है? 180 डिग्री का। मैंने अभी सिखाया आपको कि m बराबर क्या करना है, thirty h plus minus theta two by eleven. अब इसमें टाइम कौन सा लेते हैं हम? पहले वाला। तो तीस गुणा नौ दो सौ सत्तर प्लस माइनस थीटा कितना है एक सौ अस्सी इंटू दो बटे ग्यारह। मैं कहता हूँ एक बार आप प्लस ले लो या माइनस ले लो, माइनस ही ले लो। जब इधर वाली वैल्यू बड़ी आ ही रही है तो आप आराम से घटा सकते हो, तो घटाओगे तो आ जाएगा नब्बे, नब्बे में दो का गुणा करोगे और भाग लगा दो ग्यारह, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह कर दो, ग्यारह से भाग लगाओ, ग्यारह एक कम ग्यारह, बचेगा कितना सात सत्तर, ग्यारह छः छियासठ, चार बटे ग्यारह, सोलह सही चार बटे ग्यारह। ये जो टाइम हो रहा होगा जिस समय घड़ियां एक दूसरे के अपोजिट होंगी वो क्या होगा, नौ बजकर सोलह चार सही, सॉरी नौ बजकर सोलह मिनट चार बटे ग्यारह, ये समय हो रहा होगा। ऐसा ऑप्शन में मिल जाए डायरेक्ट तो आप आंसर लगा देना। अगर ये नहीं मिलता इनकेस आपको ऐसा हो जाए कि ये वाला समय नहीं मिल रहा तो एक बार माइनस की जगह आप प्लस करके देख लें, दूसरी कंडीशन भी बन सकती है। और वैसे तो मैंने ये बता दिया आपको कि 180 डिग्री का एंगल जो होता है वो एक घंटे में एक ही बार होता है ऐसा, तो एक ही समय निकलेगा, उसके दो समय नहीं निकल सकते, दो टाइम नहीं निकल सकते। क्यों? क्योंकि 9 बजे का सीन क्या होता है, बोलिए घंटे की सुई है और ये मिनट की सुई है 16 पर, तभी तो 180 डिग्री का एंगल बनेगा, उसके बाद कहीं और नहीं बनता 180 डिग्री का, तो टाइम एक ही आएगा। वो एक आपकी कैलकुलेशन के ऊपर है कि आप प्लस लेके करोगे तो इजीली हो जाएगा कि माइनस लेके करोगे। देखो प्लस लेके करोगे तो ये 180 डिग्री से ज़्यादा का एंगल बन जाएगा, <clears throat> आंसर तो आएगा इससे कुछ भी। नेक्स्ट, फिर आती है <clears throat> ऐसी कंडीशन जिसमें मैंने वैसे तो ये चीज़ें बता चुका हूँ मैं, कोलिनियर का मतलब होता है संपाती होना, दो घड़ियों की दोनों सुइयों का संपाती होना या आपस में एक दूसरे के ऊपर होना, ओवरलैप होना, एक दूसरे से मिलना। ये जो केस बनेगा <clears throat> वो कब बनता है? जीरो डिग्री पर। कितने डिग्री पर? जीरो डिग्री पर। और ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि घड़ी की दोनों सुइयां एक घंटे में कितनी बार एक दूसरे से मिलती हैं, तो आपका जवाब होगा एक बार। फिर ऐसा पूछ लिया जाता है कि बारह घंटे में कितनी बार मिलेंगी, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए? बारह। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि बारह बार नहीं मिलती, वो ग्यारह बार मिलती हैं। अब आप पूछेंगे ऐसा क्यों है कि वो एक बार नहीं मिलती? वो इसीलिए नहीं मिलती क्योंकि जो घड़ी की सुई होती हैं, दो मिनट और घंटे की सुई, वो हर एक घंटे में एक दूसरे से मिलती हैं क्या? बोले हर एक घंटे में नहीं मिलती, हर एक घंटे से कुछ ज़्यादा समय में मिलती हैं, लगभग पैंसठ मिनट में मिलती हैं, लगभग पैंसठ मिनट में। क्योंकि एक घंटे बाद जब ये दो पर पहुंचेगी घंटे की सुई, तब ये बारह पर पहुंचेगी, तो थोड़ा थोड़ा सा आगे बढ़ती चली जाएगी, मतलब हर बार पैंसठ मिनट पर मिलती हैं। तो जो पाँच पाँच मिनट एक्स्ट्रा ले रहा है ग्यारह घंटे में या बारह घंटे में, एक घंटा तो उसने खराब कर दिया इस बार। इसका मतलब ये है कि एक घंटा ऐसा आता है जब वो नहीं मिलती हैं। तो हमको बस इतना सा फैक्ट याद रखना है कि घंटे की जो दोनों सुइयां, घड़ी की दोनों सुइयां घंटा और मिनट की, वो एक घंटे में, एक घंटे में एक बार मिलती हैं और बारह घंटे में ग्यारह बार। अगर यही बात आपसे पूछ ली जाए कि चौबीस घंटे में कितनी बार मिलेंगी, तो आप बता देना चौबीस घंटे में बाईस बार, बाईस बार। दूसरा पॉइंट है अपोजिट होना। अपोजिट यानी विपरीत। घड़ी की दोनों सुइयों का विपरीत होना या अपोजिट होना, ये कब होता है? बोलिए ये होता है एक सौ अस्सी डिग्री पर। कितने पर? एक सौ अस्सी डिग्री पर। और इसके बारे में एक फैक्ट याद रखें कि बोले ये वाली जो घड़ी होती है, ये वाली जो सुई होती है, या एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है, वो कंडीशन एक घंटे में कितनी बार बनती है? एक बार बनती है। और बारह घंटे में कितनी बार बनेगी? बोले ग्यारह बार। <clears throat> बारह घंटे में ग्यारह बार, मतलब सेम होता है, संपाती और अपोजिट सेम कंडीशन रहती है। लेकिन जो परपेंडिकुलर या फिर राइट एंगल होता है, या फिर मैं कहूँ कि घड़ी की दोनों सुइयां या तो लंबवत हों या समकोण पर हों, ऐसा एक घंटे में कितनी बार होता है? बोले ये होता कितने डिग्री पर? तो पहली बार तो नब्बे डिग्री पर होता है। और ये एक घंटे में कितनी बार होता है? बोले एक घंटे में दो बार होता है। लेकिन ये एक घंटे में दो बार जरूर होता है, पर बारह घंटे में कितनी बार होता है? बोले बाईस बार होता है, केवल दो बार नहीं होता, बाईस बार होता है। अगर बारह घंटे में बाईस बार होता है तो चौबीस घंटे में पूछ लिया जाए तो बोल देना चवालीस बार होगा, चवालीस बार। और ऐसे सवाल आए हैं, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखो UPSC ने पूछा था ये सवाल, निम्नलिखित में से किस समय किसी घड़ी की घंटे की सुइयां तथा मिनट की सुइयां आपस में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनाएंगी? ये तो खैर एंगल वाला ही सवाल हो गया, कितने समय पर, कितने समय के बीच में। तो मैं आपको इसको एक बार एक्सप्लेन कर दूं, जो पिछला टाइप मैंने करा दिया था वही वाला सवाल था ये, जिसमें हम टाइम निकाल रहे थे। इसने पूछा कि कितने समय में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनाएंगे। एक सौ अस्सी डिग्री के कोण का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक दूसरे के अपोजिट होंगे, घंटे की सुई और मिनट की सुई। अब ऑप्शन में से आपको बताना था, इस बार उसने टाइम नहीं पूछा आपसे, आपसे ऐसे ऑप्शन दे दिए, बोले या तो सात बजे, क्या सात बजे घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे का अपोजिट हो सकती हैं? कभी नहीं होंगी। क्या सात और सात पाँच के बीच हो सकती हैं? क्या सात और सात पाँच के बीच में? तो मैं एक आइडिया लेने के लिए ऐसे ही वो घड़ी का टाइम बता देता हूँ। बोले यहाँ पे छः बच्चे हैं, बजते हैं सात, जब ये सात पर होगा तब पाँच पर होगी घड़ी की सुई, यानी ये ऑप्शन हो सकता था एक बार को सात और सात पाँच के बीच। फिर हम देखेंगे कि अगला ऑप्शन है सात पाँच से सात दस के बीच में, चौथा ऑप्शन। एक तो सात पाँच एग्जैक्ट पूछा है, सात पाँच एग्जैक्ट पर नहीं बनेंगे, इस पर नहीं बनेंगे, ये दोनों ऑप्शन हो सकते थे। तो मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा ये चीज़, ये चीज़ मुझे चेक करनी पड़ेगी कि एक सौ अस्सी डिग्री रखे सात बजे के बाद कितने बजे टाइम निकल के आएगा। तो हमने उसी फॉर्मूले में रखा। देखो वो आपसे ये कहना चाह रहा है कि सात बजे के बाद कब घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के विपरीत होंगी। तो हमने कहा कि भैया एच की जगह सात ले लेते हैं और हमें निकालना है समय। तो मैंने कहा thirty into seven minus plus angle ले लिया एक सौ अस्सी गुणा में कितना दो बटे ग्यारह, ये बन गया दो सौ दस। अगर मैं इसको प्लस ले लूँ या माइनस कर सकता हूँ, एक सौ अस्सी इंटू दो बटे ग्यारह, दो सौ दस में से अगर इसको आप घटाओगे तो बचेगा तीस, तीस में दो का गुणा करो और ग्यारह से भाग लगा दो, साठ बटे ग्यारह, साठ बटे ग्यारह, ग्यारह से भाग लगाओ, ग्यारह पंजे पचपन, पाँच बटे ग्यारह, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट बाद, सात बजे के पाँच सही पाँच मिनट ग्यारह बजे के बाद ऐसी स्थिति होगी। तो वो समय कौन सा होगा, सात बजकर पाँच मिनट से सात बजे के सात बजकर दस मिनट के बीच होगा, सात बजकर पाँच मिनट से सात बजकर दस मिनट के बीच होगा। आपको लग रहा होगा कि ये सवाल थोड़ा सा अलग किस्म का क्यों है, क्योंकि ये पूछा भी किसने है, UPSC ने पूछा है, जो सभी स्टेट पीसीएस का बाप होता है, पिताजी होते हैं। इसमें ऐसे ही सवाल आते हैं। ये हमारा उत्तर प्रदेश पीएससी ने पूछा है, बोले एक दिन में कितनी बार, एक दिन में कितनी बार घड़ी की सुइयां एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगी? एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगी। विपरीत दिशा में मतलब एक घंटे में एक बार, बारह घंटे में ग्यारह बार। और एक दिन में कितने घंटे होते हैं भाई? एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे। तो चौबीस घंटे में कितनी बार होंगी ये? बाईस बार। बाईस बार एक दूसरे के विपरीत होंगे। आंसर हो जाएगा बाईस। अगला सवाल, एक गोलाकार घड़ी में घंटे और मिनट के कांटे 24 घंटों में कितनी बार एक दूसरे के लंबवत होंगे? लंबवत मतलब 90 डिग्री या राइट एंगल। लंबवत मतलब परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है? 90 डिग्री। और पूछा कितने घंटों में? 24 घंटों में। हमें पता है कि राइट एंगल एक घंटे में कितनी बार बनता है? दो बार। 12 घंटों में कितनी बार? बोले 11 बार, सॉरी 22 बार। और 24 घंटों में कितना बन जाएगा? 44 बार। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? 44 टाइम्स, 44 टाइम्स सी इसका आंसर। तो आप समझ पाए जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। ये एमपीपीसीएस नहीं पूछा है, 2014 में MPPSC C-SAT में आया था। अगला सवाल गलत घड़ी पर कि रॉन्ग CLOCK, कभी-कभी घड़ी की स्थिति बिगड़ जाती है, जैसे कोई घड़ी स्लो चलने लग जाती है, कभी फास्ट चलने लग जाती है, ऐसी कंडीशन बन जाए, उस केस में सवाल कैसे बनते हैं। तीन चार सवाल लिए मैंने अलग-अलग एग्जाम से। ये UPSC 2019 का सवाल है। इसमें पूछा गया है कोई दीवार घड़ी प्रत्येक 24 मिनट में 10 मिनट तेज चलती है। इस घड़ी को सोमवार को पूर्वा यानी सुबह ठीक किया गया था। जब यह घड़ी बुधवार को अपराह्न 6 बजे का समय दिखाती है तो उस समय सही समय क्या है? तो देखो आपसे क्या कहा गया कि 8 बजे, 8 बजे कब किया गया? A wall clock moves 10 minute faster every 24 hours. 10 minute में 10 मिनट ले तेज चल जाती है 24 घंटे में, 24 घंटे में 10 मिनट तेज हो जाती है। कितने? 10 मिनट। अब टोटल समय घड़ी ने कितना ट्रेवल किया है? बोले इसको सोमवार को सुबह 8 बजे ठीक किया गया और बुधवार को शाम 6 बजे देखा गया, तो इसका सही समय क्या हो रहा होगा उसमें? तो सही समय क्या है उस समय? ये टाइम तो 6 बजे दिखा रही है उस दिन, उस समय सही समय क्या हो रहा होगा? मतलब कितने घंटे चल गई घड़ी? सोमवार सुबह 8 बजे चली, मंडे को 8 ए एम, ट्यूसडे को 8 ए एम तक 24 घंटे, वेडनेसडे को सुबह 8 बजे तक 48 घंटे, कितने हो जाएंगे? 48 घंटे प्लस 6 बजे तक कितने घंटे और हो जाएंगे? बोले 6 और 4 10 घंटे और, छः और चार दस, आठ से चार बारह, बारह और छः बारह और छः छः, यानी दस घंटे, यानी कुल मिला के अट्ठावन घंटे ये घड़ी चली सोमवार से लेकर बुधवार तक। सोमवार से लेकर बुधवार तक अट्ठावन घंटे घड़ी चली। अब सवाल आपसे ये कह रहा है कि अगर 24 घंटे में 10 मिनट तेज होती है घड़ी, 24 घंटे में 10 मिनट तेज होती है, तो क्या एक घंटे में दस बटे चौबीस घंटे तेज होगी? एक घंटे में दस बटे चौबीस होगी। अगर मैं इसको दो से काट दूं तो पाँच बटे बारह आ जाएगा। तो मुझे बताइए अट्ठावन घंटे में कितनी तेज हो जाएगी? अट्ठावन घंटे में, बोले अट्ठावन घंटे में हो जाएगी पाँच बटे बारह गुणा अट्ठावन। बारह से भाग लगाओ, बारह चौके अड़तालीस, दस बचेगा सौ, बारह अट्ठे छियानवे और कितना बचेगा चार चालीस, बारह तीन छत्तीस। पाँच से अगर मैं गुणा करूं इसको तो पाँच अट्ठे चालीस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच अट्ठे चालीस और एक इकतालीस, पाँच चौके बीस और चार चौबीस, कुछ इतनी तेज हो जाएगी ये। इतनी तेज होने का मतलब अगर अप्रॉक्स भी ले लूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि 24 मिनट तेज हो गई। कितने? 24 मिनट तेज हो गई। छः बजने पर ये 24 मिनट तेज थी तो वास्तविक समय 24 मिनट पीछे था, सही समय 24 मिनट पीछे था। किससे? 6 से। तो 6 में से 24 मिनट घटाओगे तो पाँच बजकर छत्तीस मिनट आ रहा होगा।
वैसे ये क्वेश्चन लॉजिक का ही था, मतलब कैलकुलेट करना ही नहीं।
हाँ, लॉजिक का था, कैलकुलेट करना ही नहीं था, लॉजिक का था। आप सीधे सीधे इसको क्या है, अट्ठावन की जगह साठ मान लो तो सीधे सीधे चौबीस बार चौबीस निकल आएगा वहां से, है ना। नेक्स्ट, एमपी में पूछा गया एक घड़ी बारह मिनट आगे बढ़ जाती है प्रतिदिन। अगर घड़ी सोमवार सात बजे पाँच मिनट तक धीमी रही तो उस घड़ी को अगले सोमवार सात पीएम पर क्या समय दिखाना दिखाएगी? देखो एक हफ्ते तक ऐसा हुआ, प्रतिदिन बारह मिनट बढ़ जाती है। एक दिन में कितना बढ़ती है? वन डे में बारह मिनट। और ऐसा कितने दिन तक? एक सोमवार से लेकर अगले सोमवार तक जाएगी, और वो भी सुबह सात से लेकर शाम के सात बजे तक, शाम के सात बजे तक। तो सात दिन का गुणा कर दें सीधे सीधे, बारह सत्ते चौरासी मिनट तो ये तेज हो गई। एक दिन में प्रतिदिन बारह मिनट बढ़ती है, और इस सोमवार को सुबह सात बज रहे थे, ये पाँच मिनट तक धीमी थी, कोई बात नहीं, धीमी थी। और अगले सोमवार को सात पीएम पर टाइम कैलकुलेट किया गया। तो मैं अगर यहाँ से घंटे निकाल लूँ पहले, एक दिन में एक दिन में 24 घंटे, और ऐसा सात दिन तक हुआ तो 24 सत्ते कितना हो, सात चौके अट्ठाईस, सात दूनी चौदह और दो सोलह, एक सौ अड़सठ घंटे। उसके अलावा सुबह सात से लेकर शाम के सात बजे की बात कर रहा है, अब तो बारह घंटे ही और हो गए, यानी कुल मिला के कितना हो गए, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी घंटे। एक सौ अस्सी घंटे में वो कितनी बढ़ गई होगी, एक सौ अस्सी घंटे में कितना आगे बढ़ गई होगी। बोले चौबीस घंटे में बारह मिनट बढ़ती है, चौबीस घंटे में कितना बढ़ती है, बारह मिनट। एक घंटे में कितनी बढ़ेगी, बोले बारह बटे चौबीस, तो एक सौ अस्सी घंटे में कितना, बारह दूनी चौबीस, दो से ये नब्बे मिनट, कितना नब्बे मिनट, नब्बे मिनट तेज हो जाएगी भाई साहब इतने समय में, सात दिनों के अंदर वो नब्बे मिनट तेज हो जाएगी, लेकिन पहले से ही वो पाँच मिनट पीछे, कितना पीछे, पाँच मिनट, तो पाँच मिनट तो घटा दो इसमें से, यानी पिचासी मिनट तेज हुई। ये डिग्री नहीं है यार, नब्बे मिनट तेज हुई थी लेकिन पाँच मिनट वो पहले से ही धीमी थी, तो कुल मिला के पिचासी मिनट तेज हुई, पिचासी मिनट फास्ट हुई। ये पचासी मिनट फास्ट कहाँ से हुई, शाम के सात बजे से, कहाँ से, सात पीएम से। पिचासी मिनट को क्या मैं एक घंटा पैंतीस मिनट कह सकता हूँ? पिचासी मिनट का, सॉरी एक घंटा पच्चीस मिनट, पिचासी मिनट का मतलब साठ मिनट में एक घंटा, एक घंटा पच्चीस मिनट, तो क्या ये आठ बजकर पच्चीस मिनट नहीं हो जाएगा, वो भी शाम का, आठ बजकर पच्चीस मिनट शाम का, ये आंसर आ जाएगा। ये ऐसे सवाल होते हैं जो थोड़े लॉजिक पर बेस्ड होते हैं, आपको लॉजिकली इन सवालों को कर सकते हैं, कैलकुलेशन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। UPSC में पूछा गया 2014 में, बोले कल्पना कीजिए एक घड़ी की घंटे और मिनट की सुइयां बिना झटके चलती हैं। इस बात का कोई मतलब नहीं था, बस आपको ये समझा रहे हैं कि घड़ी सही सही चल रही है। दूसरा पॉइंट कह रहा है कि घड़ी आठ और नौ बजे के बीच का समय दिखाती है। घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर हैं, ऊपर होने का मतलब ओवरलैप कर रही हैं जीरो डिग्री। कितने मिनट के बाद दोनों सुइयां एक बार एक दूसरे के ऊपर होंगी, फिर एक बार एक दूसरे के ऊपर होंगी। वो ये कह रहा है कि आठ और नौ के बीच में, यहाँ आठ बजते हैं या नौ, एक दूसरे के ऊपर है, कहीं यहीं होंगी या जो भी जहाँ भी है, आठ और नौ के बीच में एक दूसरे के ऊपर है। कितने मिनट के बाद दोबारा एक दूसरे के ऊपर होंगे? मैंने क्या कहा था, हर पैंसठ मिनट के बाद, हर पैंसठ मिनट के बाद घड़ी की दोनों सुइयां आपस में मिलती हैं, तो इसका आंसर पैंसठ आ जाएगा। ठीक है। एक रेलगाड़ी तीन मिनट विलंब से चलती है, ये भी एमपी में पूछा गया था। एक रेलगाड़ी तीन मिनट लेट से चल रही है और आगे वह प्रत्येक मिनट तीन सेकंड विलंब हो जाती है, प्रत्येक मिनट में तीन सेकंड लेट हो जाती है, तो बताइए ट्रेन कितने मिनटों के बाद पूरा एक घंटा लेट हो जाएगी? कितने मिनटों के बाद पूरा एक घंटा लेट हो जाएगी? देखो पहले से ही तीन मिनट लेट चल रही थी, तीन मिनट चल रही थी और हर मिनट में तीन सेकंड लेट हो जाती है, तीन सेकंड लेट हो जाती है, तीन सेकंड लेट होती है एक मिनट में, एक मिनट में। और हमको कितना मिनट घंटा लेट करना? एक घंटा। एक घंटा मतलब साठ मिनट, साठ मिनट। और दोस्त साठ मिनट जो निकालना है उसमें तीन मिनट तो वो पहले से ही लेट है, तो कुल मिला के हमें ज़रूरत है केवल सत्तावन मिनट लेट कराने की। कितने? सत्तावन मिनट लेट कराने की ज़रूरत है इसको। तीन सेकंड लेट होती है एक मिनट में, क्या एक सेकंड लेट होगी एक मिनट, एक बटे तीन मिनट में? एक सेकंड लेट कराने में एक बटे तीन मिनट लगेगा। तो पहले तो हम एक मिनट पर आ जाएं, साठ सेकंड मतलब एक मिनट, तो साठ सेकंड या एक मिनट लेट कितने में होगी? साठ से गुणा कर देंगे तो बीस मिनट में, बीस मिनट में एक मिनट लेट, तो सत्तावन मिनट लेट होने में कितना समय लगाएगी? बोले बीस गुणा सत्तावन, बीस गुणा सत्तावन कर लो, सात दूनी चौदह, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह और एक जीरो, ग्यारह सौ चालीस मिनट, ग्यारह सौ चालीस मिनट लगा देगी सत्तावन मिनट लेट होने। और अगर इस सवाल को वो घंटों में दे देता तो हमें मिनट का पहले घंटा बनाना पड़ता, जो भी समय बचता उसको मिनटों में लिख देते। क्लियर है? इसमें किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलिए, तो ये टॉपिक यहीं पर ख़त्म होता है, दी एंड होता है। अगर session अच्छा लगता है, जो लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं तो session को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।